हाई गाईज गाईज आज का मार्किट देखकर आप लोग एक बास समझ जाए कि मार्किट में मौर्णिंग में अच्छे मुमेंट है लेकिन उसके बाद मार्किट बड़े लेवल पर साइडवेज हो रहा है और मैं शियोटी के साथ कह सकता हूं कि जादा तर रिटिन टेडर यहाँ पर ही इस साइडवेज मार्किट में अपना सबसे बड़ा लॉस कर रहे हैं जो कि वह साइडवेज मार्किट में बार बार टेड करते हैं जिसकी वजह से उन्हें एक बहुत बड़े लॉस का सावना करना पड़ रहा है आज की इस वीडियो बर हम लोग डिसकेशन कर और कौन से लेवल्स हमारे लिए perfect लेवल बन सकते हैं तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि आज market ने किस तरीके से react किया आज market में एक trap था पहले ये लोग call side की तरफ बड़े candles के साथ market को लेकर गए और फिर उससे भी बड़े candles के साथ इन्होंने market को नीचे गिरा दिया क्या हम ये buying और selling लेवल्स को पकड़ सकते थे बिल्कुल पकड़ सकते थे भईया अगर आपने लेवल्स का respect किया होगा तो आप जरूर इन लेवल्स को पकड़ सकते थे आपको याद होगा कल के वीडियो में भी मैंने आपको ना एक चीज किलियर की थी कि market में एक लेवल्स था हमारा यहाँ पर 724 का अगर आप 724 का लेवल्स मार करके पैट जाते और इसके नीचे market में sale के लिए आ जाते तो आपको ये बड़ा moment मिल जाता तो आप market से एक अच्छा profit जनिट कर गए होते बस आपको जरूरत है इन लेवल्स पर आकर market में पर trade को execute करनी की आपको खाली नहीं बैठना है बहुत सब लोग क्या करते हैं कि उनको पता होता है कि market कि यहाँ से नीचे गिरेगा लेकिर अपने trade को execute नहीं करते हैं और यहीं उनकी सबसे बड़ी गलती होती है ठीके और वहें क्या करते हैं market में return tender की गलती होती है जैसे यह एक support है और यह हमारे एक resistance है तो वहें ना तो यहाँ पर यहाँ support पर खरीदारी नहीं करेंगे वहें यहाँ पर center में आकर खरीदारी करेंगे रेजिस्टेंस पर आप put की खरीदारी करो और support पर आप call की खरीदारी करो ठीके आपको center में कभी भी trade नहीं करना चाहिए यह बात आप लोग आज से ही गाठ बांद लो अगर आपको इस market से एक अच्छा profit चाहिए तो ठीके अब बात करते हैं कि कल की दिर हम bank nifty में किस तरीके से trade कर सकते हैं देखें कल के levels निकालने से पहले आपको एक चीज जो मैं आपके दिमाग में डालना चाहता हूँ आज एक news आने वाली है US का data आने वाला है ठीके उस data के base पर market में कल एक बड़ा movement हो सकता है अगर data अच्छा आया तो market में तुम्हें upside के movement जादा देखने के लिए मिल जाएंगे और अगर data गलत आया ठीके तो market वापस से काफी बड़े level पर sale हो जाएगा और यह sideways जो गया है sideways रहने के पीछे का reason भी यही है कि वह data जो आने वाला US का वह बहुत बड़ा impact डालेगा कल के लिए लेकिन हमारे पास levels होंगे तो हम इन levels पर आकर एक अच्छा profit generate कर सकते हैं तो सबसे पहले एक चीज़ देख लेते हैं कि market में हमारे पास कौन सा level है जहां से हम buying opportunity बना सकते हैं देखो अगर market कल के दिन gap up open होता है तो gap up open होने के बाद हमारे पास कौन सा एक level है यहाँ पर हमेक level mark कर लेते हैं और वह level है guys हमारे यहाँ पर 47,525 अगर market 47,525 के उपर निकलता है अगर market यहाँ पर 47,525 के उपर निकलेगा तो हम यहाँ पर buying के लिए जरूर जाएंगे हमारा पहला target कौन सा होगा हमारा पहला target होगा guys यहाँ पर मैं इस line को यहाँ पर mark कर देता हूँ हमारा पहला target होगा वापस से 47,723 यह हमारे लिए पहला target होगा 525 से अगर market इसके भी उपर निकलता है तो ज़्यादा सर क्या होता है market में अगर कोई news आती है news based market रहता है तो trending रहता है तो morning में ही market moment अच्छे दे रहा है तो आप लोगों को ध्यान रखना है अगर 723 का breakout होगा तो market हो सकता है कि यहाँ पर 48,000 तक पहुँच जाए तो आपको 48,000 तक यहाँ पर नजर बना कर रखनी है 723 के उपर अगर निकलता है तो ठीक है क्योंकि अगर strong gap up होगा तो market में यह moment बहुत असानी से अच्छी हो जाएगा bank nifty के अंदर अब अगर बात करें हम support की कि हमारे पास support कोन साथ bank nifty में तो bank nifty में मुझे support दिखाई दे रहा है guys और वह support है यहाँ पर 47,200 यह हमारे लिए एक strong support है और आप लोगों को मैंने एक level और बताये था वह level था यहाँ पर 47,000 ठीक है और 46,900 एक 47,000 का level था और एक था हमारा यहाँ पर 46,900 अगर आप ने इन दोनों levels को भी mark किया होता तो भी आप call side की तरफ एक अच्छा profit generate कर गए होते 47,000 market में psychological number था ठीक है और इसके साथ साथ strong support मैंने यहाँ पर 46,900 बताये था कल के लिए भी यह दोनों levels ही बहुत काम करने वाले हैं अगर market 46,900 के नीचे निकलता है तो market में काफी अच्छे बड़े level पर selling देखने के लिए मिल सकती है तो bank nifty में यह है हमारे पास 6 levels जहाँ पर हमें buying और selling कल के लिए देखने के लिए मिल सकती है I hope आप इन levels को ज़रूर mark करेंगे और इन ही levels के base पर आप कल के दिन अपनी buying और selling opportunity को देख सकते है अब बात करें निफ्टी के बारे में अब जाहिर सी बात है कि bank nifty ने selling किया था तो nifty भी यहाँ पर selling की हुआ होगा लेकिन बाद में market में sideways moment रहा ठीक है तो हमारे पास nifty में कौन से अच्छे levels हैं अब देखो निफ्टी में एक level वापस से आप लोगों को याद होगा मैं बार-बार बोल रहा हूँ यहाँ पर 22,000 यह वाला level ठीक है हम इस लोग को मार कर लेते हैं 22,225 यह एक strong level है आपने इस level को ज़रूर ध्यान में रखना है इसके उपर निकलता है तो market में buying options के लिए जा सकते हैं आपने इस चीज़ का ध्यान लखना है इसके बाद market में एक level वह आता है गाईज और वह आता है आपने हमारा 22,350 के आसपास का आपने इस level को भी खल के लिए mark करना है अगर market इसके उपर निकलता है तो market में बड़े options buying side के लिए बन सकते हैं क्योंकि market के जो closing दिये हैं वह दिये 22,332 के आसपास की है इसके बाद आपने एक level और mark करनी जिए और वह लेवाल है हमारा 22,300 ठीक है आप भी जानते हैं कि हर 50 point के आसपास निफ्टी यहाँ पर react करता है अब हमें selling कहां से देखने के लिए मिल सकती है देखो selling जो हमें देखने के लिए मिल सकती है निफ्टी के अंदर वह मिल सकती है 22,437 एक level हमारा यह हो गया और एक level हमारा आप लोग जानती है वह हमारा 22,524 ठीक है अभी data आने के बाद पता चलेगा कि market कल के दिन कितना strong रहने वाला है ठीक है strong रहेगा यह weak रहेगा अब जब data आ जाएगा ना तभी हम यह चीज clear कर सकते हैं वागी हमारे पास यही कुछ levels है जिसके बेस पर हम कल के दिन market में buying और selling opportunity देख सकते हैं ठीक है आई होप आपको nifty और bank nifty के levels पता चल गए होंगे और आपने mark भी कर लियोंगे अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो एक बार मुझे comment करके ज़रूर बताइए का मिलते हैं next वीडियो में Thank you